आत्म परिचय ये कविता कवि हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखी गई है। इस कविता में लेखक ने अपने व्यक्तित्व के बारे में बताया है। कवि का मानना है कि दुनिया को समझना और जानना तो फिर भी आसान है, पर खुद को जानना बहुत ही मुश्किल। इस कविता में कवि ने अपने दिल में होने वाली हलचल और उथल-पुथल के बारे में बताया है। इस कविता में कवि ने इंसान और समाज के बीच के रिश्ते को समझने की कोशिश की है। वो कहते हैं कि इंसान का समाज से बहुत गहरा रिश्ता होता है। समाज ताने कसता है, इंसान की बुराइयां करता है, फिर भी इंसान समाज से अलग नहीं रह पाता। इंसान को समाज में रहकर ही अपना अस्तित्व नजर आता है। कवि कहते हैं कि उनका और दुनिया का रिश्ता प्यार और कलह का है। दुनियादारी को छोड़कर अपनी ज़िंदगी गुजारना संभव नहीं है। कवि को संसारिक कठिनाइयाँ तो हो रही हैं, पर वो इस दुख में खुश हैं। वो हमेशा खुश रहते हैं, चाहे ये संसार, समाज और लोग उन्हें कितना ही दुख दें, उन पर अब इन दुखों का कोई असर नहीं होता। वो तो हर परिस्थिति में खुश रहते हैं और प्यार बांटते हैं। कवि को उनके दुखों का खंडर सुखों के महल से कहीं ज़्यादा खूबसूरत लगता है। कवि का नेचर शांत किस्म का है, वो हर सुख दुख में खुश रहते हैं। वो तो बस वही करते हैं जो उनका दिल चाहता है।
सो, अब हम स्टैंजा वाइज एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूँ, फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूँ। कर दिया किसी ने झंके जिनको छूकर मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूँ। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मैं इस दुनिया में अपने जीवन का सारा भार, यानी अपनी ज़िंदगी की सारी परेशानियाँ, तकलीफ़ें, जिम्मेदारियाँ, दुनियादारी को निभाते हुए अपना जीवन जी रहा हूँ। अपनी जिम्मेदारियों को पूरी तरह से निभाते हुए भी मैं अपनी ज़िंदगी में प्यार से सराबोर रहता हूँ और इस दुनिया के लोगों में भी प्यार बांटता रहता हूँ। कवि आगे कहते हैं कि उनके किसी प्रिय यानी उनके दिल के करीब किसी खास इंसान ने उनके मन की वीणा के तारों को झंकृत कर दिया है, यानी उनके दिल की भावनाओं को छू लिया है। और उन कोमल भावनाओं को छू लेने से जो दिल में हलचल पैदा हुई है, असल में वही प्यार है। और उसी प्यार से भरे हुए अपने जीवन यानी सांसों के दो तारों में कवि जी रहे हैं। मैं स्नेह सुरा का पान किया करता हूँ, कभी ना जग का ध्यान किया करता हूँ। जग पूछ रहा उनको जो जग की गाते, मैं अपने मन का गान किया करता हूँ। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मुझे अपने जीवन में जो प्यार मिला है, उसे प्यार रूपी सुरा यानी उसे प्यार रूपी शराब को पीकर मैं उसके नशे में मस्त रहता हूँ। यानी मैं अपने दिल के करीब अपने प्रिय से मिले प्यार रूपी शराब के नशे में इतना मस्त रहता हूँ कि अब मुझे इस दुनिया की कोई परवाह नहीं है और यही प्यार मैं सबको बांटता हूँ।
कवि आगे कहते हैं कि ये सारी दुनिया चापलूसी और स्वार्थी मतलबी लोगों से भरी पड़ी है। लोग एक दूसरे की झूठी तारीफें करते हैं, एक दूसरे की वाहवाही करते हैं, तो ये दुनिया उन्हीं लोगों को ज़्यादा महत्व देती है, उनकी ज़्यादा इज्जत करती है और ऐसे ही लोगों की बातें लोग ज़्यादा सुनते हैं जो उनकी चापलूसी करते हैं। लेखक कहते हैं मैं ये सब कुछ नहीं करता, मैं तो बस वही करता हूँ जो मेरे मन में आता है या मेरा मन कहता है। दुनिया क्या कहेगी मैं इसकी परवाह नहीं करता हूँ, मैंने कभी जग की परवाह नहीं की है। मैं निज उर के उगदार लिए फिरता हूँ, मैं निज उर के उपहार लिए फिरता हूँ। है ये अपूर्ण संसार ना मुझको भाता, मैं सपनों का संसार लिए फिरता हूँ। इन पंक्तियों में कवि अपने दिल के भावों और अपने सपनों के बारे में बता रहे हैं। कवि का सपना है कि इस दुनिया में प्यार ही प्यार हो और सभी लोग आपस में मिलजुल कर प्यार से रहें। कवि कहते हैं कि मैं इस दुनिया के सामने अपने प्यार भरे दिल के भावों को व्यक्त करना चाहता हूँ। मेरा दिल जो ढेर सारे प्यार से भरा है, मैं उस निश्चल प्यार को इस दुनिया में उपहार यानी तोहफे की तरह बांटना चाहता हूँ। यानी कवि प्यार को उपहार की तरह दुनिया में बांटना चाहते हैं। कवि कहते हैं कि प्यार के अभाव यानी प्यार की कमी की वजह से ये दुनिया अधूरी है, इसीलिए ये दुनिया मुझे पसंद नहीं है। यानी प्यार की कमी इस दुनिया को अपूर्ण यानी अधूरा बनाती है और दुनिया की ये बात कवि को बिल्कुल नहीं भाती। इसीलिए कवि अपने सपनों को अपने साथ लिए फिरते हैं, यानी वो अपने लिए सपनों का एक अलग संसार बनाना चाहते हैं और उसी में उसी के साथ जीना चाहते हैं। मैं जला हृदय में अग्नि तहा करता हूँ, सुख दुख दोनों में मग्न रहा करता हूँ। जग भव सागर तरने की नाव बनाए, मैं भव मौजों पर मस्त बहा करता हूँ। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मैं हमेशा अपने दिल में प्यार की अग्नि जला कर रखता हूँ और उसमें खुद भी जलता रहता हूँ। इसलिए अब मैं उस कर्म योगी की तरह हो गया हूँ जो हर हाल में एक जैसे भाव में रहता है। उनके ऊपर ना तो सुख का और ना ही दुख का असर पड़ता है, यानी वो सुख और दुख दोनों में एक समान रहते हैं और हमेशा खुश रहते हैं और वो हर परिस्थिति में मस्त रहते हैं। कवि आगे कहते हैं कि इस संसार रूपी भव सागर को पार करने के लिए लोग कई जतन करते हैं, कई कोशिशें करते हैं, लेकिन मैं अपने जीवन में आने वाले उतार और चढ़ाव, सुख और दुखों की लहरों में भी मस्त रहता हूँ, क्योंकि मेरे पास प्यार की नाव है। इसलिए मुझे इस संसार रूपी भव सागर से पार उतरने के लिए कुछ भी और जतन करने की ज़रूरत नहीं है। यानी इस संसार रूपी भव सागर में मैं अपना जीवन सुख दुख की लहरों के साथ आगे बढ़ाते हुए प्रेम पूर्वक गुजारता हूँ। यानी इस दुनिया की मुश्किलों को पार करने के लिए उन्हें सिर्फ प्यार की ज़रूरत है और किसी और चीज़ की ज़रूरत उन्हें नहीं है।
मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूँ, उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ, जो मुझको बाहर हंसा रुलाती भीतर मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूँ। जब इंसान किसी से प्यार करता है तो उसके अंदर एक अजीब सी मस्ती आ जाती है। वो हर समय अपने प्रिय की सुनहरी यादों में खोया रहता है। इन पंक्तियों में कवि भी अपनी जवानी के दिनों में अपने प्रिय से दूर है। कवि कहते हैं कि वो अपनी जवानी यानी यौवन की मस्ती में झूम रहे हैं और इस यौवन की मस्ती में दुख भी है क्योंकि वो भरी जवानी में अपने प्रिय से दूर हैं, लेकिन उनके प्रिय की सुनहरी यादें उनको अंदर ही अंदर रुलाती हैं, मगर फिर भी वो इस दुनिया के सामने हंसते रहते हैं और अपने दुखों को लोगों के सामने जाहिर नहीं करते। वो अपनी इस अजीब हालत पर अफसोस जताते हुए कहते हैं कि मैं अपने दिल में हर वक्त अपने प्रिय की यादों को लिए अपनी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने जाना, नादान वही है हाय जहाँ पर दाना। फिर मूढ़ न क्या जग जो इस पर भी सीखे, मैं सीख रहा हूँ सीखा ज्ञान भुलाना। कवि कहते हैं कि सत्य को जानने का लोगों ने बहुत कोशिश की, बहुत प्रयास किया, लेकिन वो अपने अहंकार के कारण सत्य को नहीं जान सके और बिना सत्य को जाने इस दुनिया से चले गए। क्योंकि जो लोग ज्ञानी थे और सत्य को जान सकते थे, उनको अपनी विद्वानता या ज्ञान का अहंकार हो गया था, जो उनकी अज्ञानता का कारण था। यानी जो ज्ञानी थे वो अपने अहंकार के कारण अज्ञानी हो चुके थे। कवि आगे कहते हैं कि अहंकार प्यार और ज्ञान दोनों को अपने आगे टिकने नहीं देता। ये सब जानते समझते हुए भी अगर ये संसार सीख नहीं पाता है तो फिर इसे मूर्ख ही कहा जाएगा। मैं इस बात को जान चुका हूँ और मैंने इस दुनिया में रहते हुए भी जो भी सांसारिक बातें सीखी हैं, अब मैं उनको भूलना चाहता हूँ, क्योंकि मैं अपनी मस्ती में रहते हुए इस दुनिया में जीना चाहता हूँ और उन बातों को याद कर रखना ये संभव नहीं है। मैं और और जग और कहाँ का नाता, मैं बना बना कितने जग रोज मिटाता। जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता वैभव, मैं प्रतिपक्ष से उस पृथ्वी को टुकराता। इन पंक्तियों में कवि अपने आप को दुनिया वालों से अलग बताते हैं। वो कहते हैं कि मैं कुछ अलग ही तरह का इंसान हूँ और ये दुनिया मुझसे बिल्कुल ही अलग है, यानी हमें कोई समानता है ही नहीं, हम बिल्कुल अलग-अलग हैं। कवि कहते हैं कि मैं तो एक ऐसा इंसान हूँ जिसके अंदर ना जाने कितने ही संसार रोज बनते हैं और बिगड़ते हैं। मेरी अपनी ही अलग दुनिया है और मेरी इस दुनिया में सुखों का कोई मोल नहीं है। इस दुनिया के सभी लोग सुखों के पीछे भागते हैं। लोग हर वक्त सुखों को जमा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन मैं संसार के उन सुखों को अपने पैरों से ठोकर मारता हुआ चलता हूँ। मुझे दुनिया के सुखों से कोई लगाव नहीं है।
मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ, शीतल वाणी में भी आग लिए फिरता हूँ, और जिस पर भूपों के प्रसाद निछावर मैं वो खंडर का भाग लिए फिरता हूँ। कवि कहते हैं कि वो अपने कष्टों और दुखों में भी अपने जीवन को बड़े प्यार के साथ जीते हैं और अपनी शीतलता प्रदान करने वाली यानी ठंडक देने वाली आवाज़ के द्वारा लोगों को प्यार का संदेश देना चाहते हैं। भले ही उनकी वाणी यानी आवाज़ में शीतलता हो, लेकिन उनके शब्दों में लोगों के दिलों में उत्साह और जोश जगाने की आग के बराबर शक्ति है। इसलिए वो उनके आत्मविश्वास को बढ़ाना चाहते हैं, उनकी सोच में बदलाव लाना चाहते हैं, जिससे दुनिया में प्यार बढ़ सके। कवि आगे कहते हैं कि दुनिया की सभी सुख सुविधाओं के साथ जीवन जीने वाले लोगों को भले ही मेरा जीवन ऐसा लग सकता है जैसे किसी राजा के महल के सामने कोई खंडहर हो, लेकिन प्यार से सराबोर मेरे जीवन की भव्यता उन राजाओं के महलों से कहीं ज़्यादा है। यानी सुख सुविधाओं के साथ जीवन जीने वाले लोगों से कहीं ज़्यादा सुंदर मेरा जीवन है, क्योंकि मैं अपने जीवन अपने हिसाब से पूरी मस्ती और प्यार के साथ गुजारता हूँ। यहाँ पर दुनिया का सुख राजाओं के महलों का प्रतीक है, यानी दुनिया के सुख को राजाओं के महलों से कंपेयर किया गया है। मैं रोया इसको तुम कहते हो गाना, मैं फूट पड़ा तुम कहते हो छंद बनाना, क्यों कवि कहकर संसार मुझे अपनाए, मैं दुनिया का हूँ एक नया दीवाना। कवि कहते हैं कि मैं एक प्रेम दीवाना हूँ और अपने प्रेम में मस्त रहता हूँ, लेकिन जब मेरा दिल अपने प्रिय से बिछड़ने पे रोया तब मैंने अपने दिल की भावनाओं की अभिव्यक्ति को अपने शब्दों में उतारा तो तुमने उसे गीत समझा, और जब मैंने अपने मन की पीड़ा के आवेगों को अपनी रचनाओं में व्यक्त किया तो तुमने उसे छंद समझा। कवि आगे कहते हैं कि ये दुनिया मुझे कवि कहकर ही क्यों अपनाती है, जबकि मैं कवि नहीं हूँ। इस दुनिया में मैं तो अपनी पहचान एक प्रेम दीवाने के रूप में बनाना चाहता हूँ और दुनिया को बताना चाहता हूँ कि प्रेम में मस्त रहकर कैसे जिया जा सकता है। यानी मैं एक दीवाना हूँ और ये दुनिया मुझे इसी रूप में जाने। मैं इस दुनिया के सभी सुखों के बिना भी अपना जीवन पूरी मस्ती के साथ गुजारता हूँ, इसीलिए कवि कहकर ये दुनिया मुझे अपनाए मैं ये नहीं चाहता। मैं दीवानों का वेश लिए फिरता हूँ, मैं मादकता निशेष किए फिरता हूँ, जिसको सुनकर जग झूम झुक लहराए, मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूँ। कवि कहते हैं कि मैं दीवानों के रूप में इस दुनिया में घूम रहा हूँ और ये दीवानगी मुझे प्यार से मिली है। अब इस प्यार की मादकता मेरे अंदर अच्छी तरह से समा गई है, यानी उस प्यार का नशा मुझ पर पूरी तरह से छाया हुआ है और मैं उसी मादकता यानी उसी नशे को लिए एक दीवाने की तरह इस पूरी दुनिया में घूम रहा हूँ। कवि आगे कहते हैं कि मैं चाहता हूँ मैं जो मस्ती का संदेश लिए फिरता हूँ उसे दुनिया भी समझे और अपनाए और प्रसन्न होकर उस मस्ती में झूमे और लहराए, दुनियादारी की इन चिंताओं से मुक्त हो सके और प्रसन्न रह सके। सो I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो। अगर आपके लिए वीडियो ज़रूरत से भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।